हे व्यूअर्स तो आज के व्लॉग की शुरुआत मैं दोपहर से कर रही हूँ। अभी दोपहर के बारह बजे हैं और सारा काम करके फ्री हो गई थी तो सोचा कि नमकीन बना लूँ। तो घर में जो भी चीज़ें मेरे पास थीं, उन्हीं से मैं ये नमकीन बनाऊँगी। वैसे तो दो चार चीज़ें और मैं डालना चाहती थी, लेकिन वो मेरे पास अभी नहीं थी। तो इस बार जब मैं ग्रोसरी का सामान लेके आई थी तो वहाँ पे भी मुझे वो चीज़ें नहीं मिली। लेकिन इन चीज़ों से भी आप जो नमकीन है वो बहुत टेस्टी बना सकते हो। तो जो सूखा नारियल होता है, गरी, उन्हें मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, फिर उन्हें मैं इस तरह से फ्राई कर लूँगी। और ये किशमिश है, इसे भी मैं फ्राई कर लूँगी। तो इस तरह से मैं इन्हें अलग फिर करके रखती जाऊँगी। आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं या टिश्यू पेपर ले सकते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। इसके बाद मैं कड़ी पत्ता इसमें ऐड करूँगी। आप चाहें तो पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। इससे ये जो पत्ते हैं, ये जब हम रख देंगे फ्राई करके तो क्रंची से हो जाते हैं। और कड़ी पत्ते का जो टेस्ट है और खुशबू वो बहुत अच्छी आती है नमकीन में। तो इसके बाद मैं पोहा फ्राई कर लूँगी। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है और हाई फ्लेम में फ्राई करना है ताकि जो ऑयल है वो कम यूज़ हो, कम ऑब्ज़र्व करे ये ऑयल को और बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। ये जल्दी फूल जाता है, जैसे ही ऑयल में ऐसे डालेंगे जल्दी से फूल जाएगा। पोहे को मैंने फ्राई कर लिया है और इसके बाद मैं कॉर्न जो हैं उन्हें भी फ्राई कर लूँगी। तो ये हमारे खेत में लगे हुए हैं तो वहाँ से मैंने एक भुट्टा निकाल के फिर सोचा कि उसे मैं भूनूँगी, लेकिन सोचा कि फ्राई करके नमकीन में डाल के देखते हैं इसका टेस्ट कैसा आता है। तो सारी की सारी चीज़ें फ्राई हो चुकी हैं। अब मैं इन्हें एक बड़े से पतीले में डाल दूँगी और मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। तो सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं पतीले में और ये जो मैंने मसाला ऐड किया है, इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर, नमक, चाट मसाला और थोड़ी सी मैंने चीनी भी डाली है और थोड़ा सा मैंने आमचूर पाउडर, धनिया पाउडर भी डाला है। तो इसमें मैं अच्छी तरह से मिला दूँगी काफ़ी देर ताकि जो मसाला है वो इसमें पूरी तरह से मिक्स हो जाए।
तो ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गई है और अब मैं कंटेनर में डाल दूँगी इसे। तो आप भी इस तरह से नमकीन इजीली घर में बना सकते हैं और उसे स्टोर करके रख सकते हैं एक से दो हफ्तों के लिए। तो आप इस तरह की नमकीन को घर में इजीली बना सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग आप हर चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। हर एक चीज़ की क्वांटिटी आपको पता रहती है कि आपको क्या चीज़ अच्छी लगती है, क्या चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो इसे आप घर में ज़रूर बनाएँ। और अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.